जय श्री कृष्ण, आप सभी को कैसे हैं आप? 1 नवंबर 2023 का दैनिक राशिफल लेकर मैं आ चुकी हूँ। किस तरह से रहने वाला है आपका दिन? मेष, मिथुन, सिंह, कौन सी राशि पार्टनर को देगा धोखा, किसको मिलेगा धन? तो जान लेते हैं दैनिक राशिफल और साथ में उपाय। तो दैनिक राशिफल जानने से पहले जानते हैं आज का पंचांग। आज की तिथि है चतुर्थी नौ बज के उन्नीस रात्रि, उसके बाद पंचमी तिथि लगेगी। आज का नक्षत्र है मृगशिरा, चार बज के छत्तीस सुबह के नवंबर दो। आज का वर्ण है वालब और कौलव और आज का पक्ष है कृष्ण पक्ष। आज का योग है शिव और आज का वार है बुधवार और आज है करवा चौथ का व्रत। तो क्या कहते हैं आपके सितारे, जान लेते हैं। तो सबसे पहली राशि है हमारी मेष राशि। मेष राशि के जातक, आज आपका रुका हुआ धंधा फिर से तरक्की के मार्ग पर चलने लगेगा। सामाजिक कार्य में आपका मन खूब लगेगा। परिश्रम का अपेक्षित परिणाम न मिलने पर भी उस क्षेत्र में आप आगे अवश्य बढ़ सकेंगे। पाचन तंत्र से संबंधित कष्ट होने की संभावना अधिक है। किसी नए रिश्ते की शुरुआत करने से बचें। आपके घर में भी खुशियों का माहौल रहेगा। पार्टनर को धोखा ना दें। समस्याओं का कोई रचनात्मक समाधान निकालने की पूरी कोशिश भी करेंगे और आप सफल हो जाएंगे। आज आप क्या नहीं करें, बच्चों के साथ किया वादा ना तोड़ें। आज का महा उपाय, आज माँ पार्वती और शिव जी की साथ में पूजा अवश्य करें। आज का शुभ रंग है पीला। वृष राशि। वृष राशि वालों, आज के दिन आपकी स्वभाव की उग्रता किसी के साथ मनमुटाव करा सकती है। व्यवसायिक क्षेत्र में कुछ काम कर सकेंगे। अधिक लोगों के साथ आज संपर्क बना रहेगा। बौद्धिक कार्य करने में रुचि बढ़ेगी। छोटे प्रवास की भी संभावना है। हित शत्रु विघ्न उपस्थित कर सकते हैं। सचेत रहें। आज आपका मन प्रसन्न रहेगा। काम करने में काफी मन लगेगा। आज आप अपने बोलने में ध्यान रखें। आसपास या साथ का कोई व्यक्ति आपकी बात का गलत अर्थ ना निकाल सके। आज क्या नहीं करें, आज मांस मदिरा के सेवन करने से बचें। आज का महा उपाय, आज महामृत्युंजय मंत्र का जाप अवश्य करें। आज का शुभ रंग है नीला। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले, आज दिनचर्या में थोड़ा सा बदलाव होने से आराम मिलेगा। आर्थिक तौर पर बेहतरी के चलते आपके लिए ज़रूरी चीज़ें खरीदना आसान होगा। दिमाग में कुछ नए विचार आएंगे। दूसरों को राज़ी करने की आपकी प्रतिभा आपको काफ़ी फ़ायदा पहुंचाएगी। आप अपने जीवन साथी के प्यार की मदद से ज़िंदगी की मुश्किलों का सामना आसानी से कर सकते हैं। आज प्रेम से प्रस्ताव मिलने वाला है। इससे आपको काफ़ी खुशी होगी। आपको मनचाहा साथी मिलेगा। आज क्या नहीं करें, बच्चों के साथ क्या वादा ना तोड़ें। आज का महा उपाय, आज चांद को अर्घ्य दें और पूजा व्रत अवश्य करें। आज का शुभ रंग है पीला। कर्क राशि। कर्क राशि वाले के लिए आज परिश्रम का अपेक्षित परिणाम नहीं मिलने के बावजूद आपके काम में तत्परता और कुशलता आपकी प्रगति में सहायक होगी। आज के दिन शुरू किया गया निर्माण का कार्य संतोषजनक रूप से पूरा होगा। आज आपका जीवन साथी आपकी सेहत के प्रति संवेदनशील हो सकता है। आप अपने परिजनों से मिलने जाएंगे। यह मुलाकात काफ़ी लंबे समय बाद हो रही है। इससे आप बहुत ही खुश होंगे। आकस्मिक यात्रा हो सकती है। आर्थिक पक्ष मजबूत होगा। आज क्या नहीं करें, किसी से क्या वादा तोड़ेंगे। आज का मंत्र शिव मंत्र का जाप अवश्य करें और आज का महा उपाय है कि आप शिव मंत्र का जाप करें और आज का शुभ रंग है लाल। सिंह राशि सिंह राशि वाले आज समाज के हित में किए गए कार्यों से आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी और आपका वर्चस्व बढ़ेगा। कोई बेहतरीन नया विचार आपको आर्थिक तौर पर फायदा दिलाएगा। आपका ज्ञान और हास परिहास आपके चारों ओर लोगों को प्रभावित करेगा। ऐसे लोगों से जुड़ने से बचे जो आपकी प्रतिष्ठा को आघात पहुंचा सकते हैं। अपने पार्टनर के लिए कोई गिफ्ट खरीदने वाले हैं, यह गिफ्ट थोड़ा महंगा हो सकता है। आज क्या नहीं करें, आज घर में लहसुन प्याज का इस्तेमाल ना करें। आज का महा उपाय करवा चौथ का व्रत करें, लाभ मिलेगा। आज का शुभ रंग है हरा। कन्या राशि कन्या राशि वालों, आज आपके धन संबंधी सभी प्रकार की परेशानियों का अंत हो जाएगा। अधिक विचारों के कारण मानसिक रूप से आप थक जाएंगे। बिजनेस को लेकर टेंशन दूर हो सकती है। कोई बड़ा निवेश भी सोच समझ कर करें। स्टूडेंट्स को सफलता मिल सकती है। गपबाजी और अफवाहों से दूर रहें। आपके वैवाहिक जीवन के लिए कठिन समय है। पारिवारिक चिंता तथा तनाव रहेंगे। जोखिम जमानत के कार्य टले। अवस्था अस्वस्थता व आलस्य रहेंगे। आज क्या नहीं करें, किसी को चोट देने से बचें। आज का महा उपाय, आज शिव मंदिर जाएंगे, लाभ प्राप्त होगा। आज का शुभ रंग है लाल। तुला राशि तुला राशि के जातक आज पैसे के मामलों में आज आप बिजी रहेंगे। फिटनेस को लेकर सजगता बढ़ेगी। अगर आप सामूहिक गतिविधियों में हिस्सा लेंगे तो आप नए दोस्त बना सकते हैं। यात्रा के चलते रोमानी संबंध को बढ़ावा मिलेगा। एक्स्ट्रा काम में किसी की मदद मिलने के योग बन रहे हैं। कुछ लोगों की भलाई के काम भी आप करेंगे। अपने काम में लगे रहें और अपने लक्ष्य पर फोकस करें। पुराने कुछ मामलों में अनबन खत्म हो सकती है। दूसरों का नजरिया समझने की कोशिश करें। आज क्या नहीं करें, घर में किसी अपने से झूठ ना बोलें। आज का महा उपाय, आज करवा चौथ का व्रत करें। आज का शुभ रंग है केसरिया। वृश्चिक राशि वृश्चिक राशि आज का दिन आपका या आपके परिवार की किसी स्वास्थ्य का खराब हो सकता है। मतभेद के चलते व्यक्तिगत संबंधों में दरार पड़ सकती है। यात्रा आपके लिए आनंददायक और बहुत फायदेमंद होगी। पारिवारिक जीवन में अब तक का सबसे सुनहरा पल देखने को मिलेगा। किसी भी प्रकार के अनैतिक कार्यों से दूर रहने की गणेश जी की सलाह देते हैं। ध्यान और आध्यात्मिकता मन को शांत करेगी। आज क्या नहीं करें, तामसिक भोजन से बचें। आज का महा उपाय, शिव अभिषेक करें, लाभ मिलेगा। आज का शुभ रंग है हरा। धनुराशि धनुराशि आज किसी नई परियोजना पर काम करने से पहले अच्छी तरह से सोच विचार लें। व्यापार के कारण कहीं यात्रा पर जा सकते हैं। उच्च अधिकारी प्रसन्न रहेंगे। पदोन्नति की संभावना है। वाहन मशीनरी का प्रयोग सावधानी से करें। कार्य की अधिकता से व्यस्त रहेंगे। प्रेम प्रसंग में सफलता मिल सकती है। घर और शहर से बाहर जाने का योग बन रहा है। नया वाहन खरीदने का भी मन बनेगा। अदालत संबंधित मुद्दों का फैसला आज आपके हक में हो सकता है। आज क्या नहीं करें, आज माता पिता से विवाद करने से बचें। आज का महा उपाय, शिव चालीसा का पाठ करें, अच्छा रहेगा। आज का शुभ रंग है पीला। मकर राशि मकर राशि के जातक आज के दिन आज अपने पार्टनर को खुश करने के लिए अपने उन्हें बाहर घुमाने के लिए ले जा सकते हैं। स्वास्थ्य बिगड़ सकता है, आंखों का ध्यान रखें। कार्यस्थल पर सहकर्मियों से मनमुटाव भी होगा। मामूली बात पर विवाद की स्थिति बन सकती है। कोर्ट कचहरी के कार्य में ध्यान रखिएगा। मनमानी और मनहानि हो हो इसका ध्यान रखिएगा। नवीन लोगों से मित्रता कायम हो सकती है, आमदनी और पदलाभ हो सकता है, नई योजनाओं के ऑफर मिलेंगे। आज क्या नहीं करें, घर में आज लोह सामानों का खरीदारी से बचे और आज का महा उपाय शिव जी के 108 नामों का स्मरण लाभ देगा। आज का शुभ रंग है हरा। कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातक आज कुछ रचनात्मक करने के लिए अपने दफ्तर से जल्दी निकलने की कोशिश करें, प्रतिस्पर्धियों पर विजय प्राप्त करेंगे। संबंधों में भावनाओं की प्रधानता रहने से संबंध सुखदायी रहेंगे। पठन लेखन जैसी साहित्यिक प्रवृत्तियों में अभिरुचि बढ़ेगी। झूठ बोलकर खुद नुकसान न कर बैठेंगे। विलासिता के सामानों में भारी खर्च की उम्मीद है। नए संबंधों से लाभ मिलेगा। व्यवहारिक योजना बनाएंगे और उस पर काम शुरू कर देंगे, इससे अच्छी सफलता मिलेगी। आज क्या नहीं करें, आज फ्लर्टिंग करने से बचे तो अच्छा रहेगा। आज का महा उपाय चंद्र मंत्र का जाप करें। आज का शुभ रंग है हरा। मीन राशि। मीन राशि आज ऑफिस में उच्च पदाधिकारियों द्वारा काम की सराहना होगी और वे आपके प्रेरणा स्रोत बनेंगे। आपकी शोहरत बढ़ेगी और आप आसानी से दूसरे लिंग के लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करेंगे। नशीले पदार्थों का सेवन ना करें, आपको इससे काफ़ी नुकसान हो सकता है। साथ ही देर रात में वाहन ना चलाएं। दीर्घावधि में कामकाज के सिलसिले में की गई यात्रा फायदेमंद साबित होगी। आपको अपने पार्टनर के प्रति वफादार रहने की ज़रूरत है। आज क्या नहीं करें, आज घर में प्याज लहसुन से बचें। आज का महा उपाय, आज रुद्र अष्टकम का पाठ करें, लाभ मिलेगा। आज का शुभ रंग है नारंगी। तो आज का दैनिक राशिफल हो चुका है। आपका दिन मंगलमय हो, भगवान की असीम कृपा आपके ऊपर बनी रहे और आपके समस्त परिवार के ऊपर। तो चलिए फिर मिलते हैं कल के दैनिक राशिफल के साथ में। जय श्री कृष्ण आप सभी को।